नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी औषधि के उन साइड इफ़ेक्ट यानी कि नुकसानों के बारे में आपको रूबरू करवा रहे हैं, जो कि आज से पहले आपने इसके फ़ायदे तो बहुत सारे सुने होंगे, लेकिन इनके इन नुकसानों को सुनने के बाद यकीन मानिए आपके पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आप हैरान रह जाएंगे, दंग रह जाएंगे इसके ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट जानकर। दोस्तों, हमेशा हमारी ये कोशिश होती है कि जब भी आपको कोई जानकारी दी जाए तो वो प्रॉपर इन्फॉर्मेशन के साथ हो। वो अगर किसी औषधीय जानकारी की हम आपको जानकारी दे रहे हैं जो कि बहुत सारे गुणों से भरपूर होती है, तो उसके कुछ नुकसानों को भी आपके सामने रखना हमारा ही फ़र्ज बनता है। दोस्तों, आप सभी से एक बात और हम कहना चाहेंगे कि जब भी आप किसी आयुर्वेदिक औषधि के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं, भले वो औषधि कितनी भी ज़्यादा फ़ायदेमंद गुणकारी क्यों ना हो, लेकिन उसकी सटीक और पूरी जानकारी आप ज़रूर लें। जी हाँ दोस्तों, पूरी जानकारी लेना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि हम हमेशा से कहते हैं हमारे व्यूवर्स को कि आधी अधूरी जानकारी बिल्कुल ख़तरनाक साबित हो सकती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी औषधि के बारे में बता रहे हैं जो यकीनन गुणकारी तो होती ही है, लेकिन उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में आपको जानना ज़रूरी है। तो दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं धतूरे के बारे में। दोस्तों, धतूरा एक ऐसी औषधि जिसका बहुत सारी समस्याओं के इलाज में उपयोग करते हैं लोग, और ये यकीनन गुणकारी होती भी है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम इसके फ़ायदों को जानने की बजाय इसके कुछ नुकसानों के बारे में आपको रूबरू करवा रहे हैं और बताते हैं आपको कि ये कितना नुकसानदायक साबित हो सकता है। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, जैसा कि हमने आपसे पहले ही कहा है कि धतूरा चाहे कई औषधीय गुणों से भरा हुआ ही क्यों ना हो, लेकिन यह एक जहरीला पौधा है और ज़्यादा मात्रा में इसका सेवन करने से बॉडी में रूखापन आ सकता है। जी हाँ दोस्तों, ज़्यादा मात्रा में धतूरे का इस्तेमाल करने से जो आपको डिजीज़ हो सकती है वो है सिरदर्द, पागलपन और बेहोशी। ये जो गंभीर समस्याएं हैं ये इसके ज़्यादा सेवन से हो सकती है। दोस्तों, धतूरे के नुकसान की अगर बात करें तो इससे आंखें और चेहरा लाल हो जाते हैं, साथ ही इससे इंसान को चक्कर भी आने लगते हैं। दोस्तों, इससे बॉडी का टेम्परेचर बढ़ सकता है, आंखों के आगे अंधेरा छा सकता है और मनुष्य को डबल दिखाई दे सकता है। जी हाँ दोस्तों, अक्सर आप सभी जानते हैं, अगर आपको कभी अपने जीवन काल में चक्कर आए हों तो आपको एक ही वस्तु दो दो बार दिखाई देती है, दो दो जगह दिखाई देती है, तो इसका भी ज़्यादा सेवन करने से आपको ऐसी स्थिति का सामना करना पड़ सकता है।
दोस्तों, दरअसल धतूरा जो है वो एक नशीला पदार्थ है, इसलिए इसके सेवन से मरीज रोने भी लगता है। जी हाँ दोस्तों, नाड़ी कमज़ोर होकर अनकंट्रोल हो जाती है। कई बार तो धतूरे के सेवन से मनुष्य की मौत तक भी हो सकती है। तो दोस्तों, आप समझ सकते हैं कि क्यों हम आज की ये जानकारी आपके समक्ष लेकर आए हैं, क्योंकि इसके नुकसान वाकई में कोई छोटे-मोटे साइड इफ़ेक्ट नहीं है। जब इसके नुकसान हद से ज़्यादा बढ़ जाएं तो मनुष्य अपनी जान तक गंवा सकता है। इसीलिए आज की ये जानकारी आप लोगों के लिए सुनना काफ़ी ज़रूरी थी। दोस्तों, इसीलिए हमारा एक ही सुझाव है कि अगर आप इसका इस्तेमाल किसी भी रूप में करना चाहते हैं, किसी भी प्रकार से करना चाहते हैं, तो किसी चिकित्सक के परामर्श के अनुसार ही बड़ी ही सावधानी के साथ इसका इस्तेमाल करें। इसका ज़्यादा यूज़ तो किसी भी सूरत में ना करें। अगर कोई आपको सलाह भी देता है इसका ज़्यादा यूज़ करने की तो बिल्कुल ना करें, क्योंकि आप एक समस्या का हल ढूंढने जाएंगे लेकिन दूसरी समस्या के चपेट में आ सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की जानकारी आप लोगों के लिए। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।